Hello everyone, welcome back to YouTube channel of Vertex Education DBG. This is your tutor Ikra Fatima here and today we are going to study about the limit of civil disobedience movement. आज के इस वीडियो में हम लिमिटेशंस पढ़ेंगे civil disobedience movement की, ठीक है। तो have a look at this, the limits of civil civil disobedience movement. ये जो लिमिटेशन स्टार्ट हुआ है, ये लिमिटेशन दो चीज़ से, ये जो civil disobedience movement है इसका जो लिमिटेशन है दो है बस, एक कास्ट है और एक रिलीजन है। कास्ट में हमारे दलित्स वगैरह आ जाएंगे और रिलीजन में हिंदू मुस्लिम्स के बीच में आ जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें बस इसमें, इस वीडियो में हम सिर्फ लिमिटेशंस में दो ही चीज़ पे फोकस करेंगे, एक कास्ट पे और एक रिलीजन पे फोकस करेंगे। पहला देखो, Dalit untouchables participation was limited. ये जो civil disobedience movement था, ये इसमें क्या था कि दलित जो अनटचेबल्स थे, हरिजन जो थे, उनका पार्टिसिपेशन करना इसमें मना था, वो इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकते थे, वो लिमिटेड था। ये एक बहुत वर्स्ट तरीके से कहा जा सकता है कि उन्हें बहुत नीचे नज़रिए से देखा जाता था क्योंकि ये हाई स्टैंडर्ड्स नहीं थे। दलित्स और ब्राह्मण्स सनातनीज के बीच में क्या था, डिफरेंसेस था, छुआछूत माना जाता था, जिसके कारण जो नीचे कास्ट के होते थे, लोअर कास्ट के लोग होते थे, वो मूवमेंट में पार्टिसिपेशन नहीं करते थे। लेकिन महात्मा गांधी जी का ऐसा कहना था कि अगर कोई भी, मतलब जो भी दलित होगा, अगर हमें स्वराज चाहिए, हमें इंडिपेंडेंस होना है, इंडिपेंडेंट होना है, इंडिपेंडेंस चाहिए, हमें फ्रीडम चाहिए, स्वराज चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा हमें, ये जो दलित वाला जो एक चल रहा है, अनटचेबल्स वाला चल रहा है, अनटचेबिलिटी, इसको हमें क्या करना पड़ेगा, दूर करना पड़ेगा। ये सब चीज़ को देख करके महात्मा गांधी बोले क्या, महात्मा गांधी का एक ही कहना था कि स्वराज चाहिए अगर, तो ये जो एलिमिनेशन हम करते हैं दलित्स और अनटचेबल्स के बीच में जो हम छुआछूत करते हैं, इसे ख़त्म करना होगा, तभी जाके हम क्या कर सकते हैं, स्वराज हासिल कर सकते हैं। फिर गांधी जी ने क्या किया, खुद ही वॉशरूम साफ किए, खुद ही उन्होंने अनटचेबल्स को हरिजन नाम दिया था, हरिजन यानी the children of God, ठीक है। ये समझ में आया। Limit the limits of civil disobedience movement में ये जो दलित और अनटचेबल्स पार्टिसिपेशन था ये बहुत लिमिटेड था, क्योंकि ब्राह्मण्स और दलित के बीच में नहीं बनती थी, वो ये नीचे कास्ट के थे, वो अपर कास्ट में थे, तो जहाँ ये पार्टिसिपेट करेंगे वहाँ वो नहीं, वहाँ जहाँ वो वहाँ ये नहीं, मतलब बहुत छुआछूत होता। तो गांधी जी का कहना था कि अगर ये चलता रहेगा तो हम कभी भी आज़ाद नहीं हो पाएंगे। फिर उसके बाद ये सारी चीज़ों को देख करके फिर अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने क्या किया, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन उन्होंने लेकर आए लेकर आए वो लेकर लेकर आए।
उन्होंने लाया डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन वो लाए। फिर उसके इस डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन में क्या हुआ था कि organised by B R Ambedkar 1930 for the Dalit. ये स्पेशली दलित के लिए था। 1930 में बी आर अंबेडकर ने क्या किया, इस डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन को ऑर्गेनाइज किया, क्योंकि दलित बहुत अनटचेबल हो रहा था, उनके साथ अनटचेबिलिटी हो रही थी, अनटचेबल्स थे, उन्हें इज्जत नहीं मिल रही थी, रिस्पेक्ट नहीं मिल रहा था, नेक टू नेक नहीं थे। तो इन सारी चीज़ को देख करके बी आर अंबेडकर ने उनके फेवर में ये डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन लेकर आए, लाया। फिर देखो demanded separate electorates for Dalit at the second round table conference. फिर सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में गांधी ये बी आर अंबेडकर ने गांधी जी से क्या डिमांड किया था कि हमें एक सेपरेट इलेक्ट्रॉट्स चाहिए, यानी हमें वोटिंग का जो था वो हमें क्या चाहिए, सेपरेट चाहिए, हम सेपरेट क्या करेंगे, वोट करेंगे। किसके लिए, दलित के लिए उन्हें उन्होंने डिमांड किया सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे। फिर देखो क्या होता है कि ये जो पूना पैक्ट है, अब ये पूना पैक्ट हुआ, फिर ये सारी चीज़ें हो गई। उसके बाद फिर आता है गांधी जी और भीमराव अंबेडकर, उन दोनों के बीच में एक पैक्ट साइन किया गया था जिसे हम क्या बोलते हैं, पूना पैक्ट बोलते हैं, ठीक है। ये कब साइन हुआ था, सितंबर 1932 में फॉर the Dalit. ये दलित्स के फेवर में बी आर अंबेडकर ने एक पैक्ट साइन किया था गांधी जी के बीच में, गांधी जी और खुद के बीच में। ये ये एक पैक्ट साइन हुआ था बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में सितंबर 1932 में। ये किसको फेवर करा था, दलित्स के फेवर करने के लिए, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए था, सेपरेट इलेक्ट्रॉट्स चाहिए था। किस चीज़, किसके लिए चाहिए था, दलित के लिए। ये कब हुआ, फिर उन्होंने डिप्रेस क्लास एसोसिएशन भी फॉर्म किया था 1930 में दलित के लिए। ये सारी चीज़ें जो हो रही थी ये दलित को फेवर करने के लिए हो रही थी। इसमें दो ही चीज़ देखा जाएगा, दलित देखा जाएगा और रिलीजन में हिंदू मुस्लिम्स देखे जाएंगे बस। फिर क्या हुआ कि ये जो पैक्ट था इसमें क्या था कि ये रिजर्व सीट चाहिए था, प्रोविंशियल लेवल पे भी चाहिए था और central legislative, provincial councils council and central legislative councils में भी उन्हें क्या चाहिए था, एक सेपरेट इलेक्ट्रॉट चाहिए था, रिजर्व सीट चाहिए था उन्हें। फिर ये क्या होता, लेकिन voted by the general electorate. फिर इन्हें क्या वो, यानी कि जो सेपरेट इलेक्ट्रॉट था इन्हें जनरल इलेक्ट्रॉट भी बनाना था, voted by the separate, voted by the general electorate. अब देखो मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, अब ये मुस्लिम पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन क्या था, जब ना नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट का डिक्लाइन हो गया, ठीक है, जब ये विड्रॉ हो गया, कोलैप्स कर गया नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट, ये जब नहीं चल पाया, टिक ही नहीं पाया, तो क्या हुआ कि large section large section of Muslim felt alienated from Congress. जब नॉन कोऑपरेशन खिलाफत मूवमेंट जब ये फेल हो गया, ये विड्रॉ कर गया, जब ये नहीं चल पाया, तो बहुत सारे मुस्लिम्स ने ये क्या फील किया, आ, मतलब ऐसा फील हुआ उन्हें कि कांग्रेस से वो अलाइन अलाइंड हो रहे हैं, यानी उन्हें बहुत अजीब सा वियर्ड फीलिंग आया कि हम यूनाइटेड नहीं हैं। ये सारी चीज़ें मुस्लिम्स के साथ हुई। क्यों हुई थी? क्योंकि they were more visibly associated with openly Hindu religion nationalist groups, Hindu Mahasabha जिसे हम बोलते थे, कि उन्हें ऐसा लग रहा था कि कांग्रेस जो है वो क्या कर रही है, हमें सपोर्ट नहीं कर रही है।
हम मुस्लिम्स हैं तो ऐसे करके उन्हें छोड़ दे रही है, मतलब उन्हें ऐसा लग रहा था ये कि नॉन कॉपरेशन खिलाफत मूवमेंट में ये ऐसा हो गया था। कांग्रेस विलिंग अनविलिंग थी मुस्लिम खिलाफत वो उसके साथ नॉन कॉपरेशन खिलाफत के साथ ज्वाइन करने में, तो उन्हें लग रहा था कि ये हिंदू महासभा बनेगा। फिर एक इन लोगों का जो रिलेशन था वो बहुत ही मतलब ख़राब होता चला गया, इट गेट वर्स्ट, ये एकदम ख़राब ही होता चला गया। फिर क्या हुआ, क्लैशेस होने लगे, रियॉट्स होने लगे, अलग अलग जगह पे सिटीज़ में क्या होने लगे, क्लाशे क्लैशेस और रियॉट्स होने लगे। कब होने लगे, जब मुस्लिम्स में और कांग्रेस में रिलेशन बहुत ख़राब होने लगा तो वो होने लगा, तो क्लैशेस एंड रियोट्स होने लगा। वो क्यों रियोट्स होने लगा था, क्योंकि नॉन कॉपरेशन और खिलाफत मूवमेंट विड्रॉ हो गया था। नॉन कॉपरेशन खिलाफत जो था मूवमेंट वो कोलैप्स कर गया था, वो नहीं चल पाया था, बंद हो गया था। तो जिसके कारण वो बहुत सारे मुस्लिम्स ने क्या फील किया कि वो थोड़ा मार्गलाइज्ड हो गए हैं, अलग हो गए हैं और ये एक हिंदू राष्ट्र बन रहा है, हिंदू महासभा कांग्रेस उन्हें सपोर्ट नहीं कर रही है, मतलब ऐसा फीलिंग होने लगा था, उन्हें फील होने लगा था। तो ये ये सारी चीज़ों को देख करके क्लैशेस एंड रियोट्स होने लगे सिटीज़ में। फिर क्या होने लगा कि फिर बाद में कांग्रेस ने फिर सोचा कि अगर हम हिंदू मुस्लिम रीयूनाइट होकर नहीं रहेंगे, एक होकर नहीं रहेंगे, तो हम ऐसे में कभी आज़ादी नहीं हो सकते हैं। अगर हम यूनाइट नहीं रहेंगे, हम अगर टुगेदर नहीं रहेंगे, एक साथ नहीं रहेंगे, हमारे अंदर अगर यूनिटी नहीं रहेगी तो हम कभी भी जीत नहीं सकते हैं। तो फिर री फिर क्या हुआ, रीनेगोसिएशन हुआ। फिर रीनेगोसिएशन में क्या हुआ था, कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में हुआ था कि उन दोनों को क्या करना है, टू फॉर्म अलायंस, उन्हें क्या करना है, एक साथ होकर के आना है, एक साथ मतलब क्या होना है, कोलेशन जिसको बोलते हैं, अलायंस, वही एक साथ आना है, गठबंधन करना था उन्हें, जिसमें मोहम्मद अली जिन्ना, ये मुस्लिम लीडर थे, was willing to give up the demand for separate electorates. ये रीनेगोसिएशन समझ में आया कि जब उन्हें पता चला क्लैशेस रियोट्स होने लगे अलग अलग जगह पे, फिर कांग्रेस ने सोचा कि ना बाबा ऐसे तो नहीं होगा, अगर हम दोनों हम लोग एक साथ यूनाइट होकर नहीं रहेंगे, हमारे अंदर यूनिटी नहीं रहेगी, तो हम कभी भी ब्रिटिश से आज़ाद नहीं हो पाएंगे और हम आपस में ही लड़ते रह जाएंगे, वो इसका मौका का फ़ायदा उठाएंगे। तो मौके का क्या उठाएंगे, फ़ायदा उठाएंगे। तो फिर क्या हुआ, मोहम्मद अली जिन्ना तो जो थे वो क्या चाह रहे थे, उनका डिमांड था कि वो सेपरेट इलेक्ट्रॉट होना चाहिए, यानी उनको वोटिंग राइट्स क्या चाहिए, सेपरेट चाहिए। जैसे दलित को सेपरेट चाहिए था, वैसे ही ये मुस्लिम के जो लीडर थे मोहम्मद अली जिन्ना, उन्होंने भी क्या डिमांड किया कि उन्हें भी सेपरेट इलेक्ट्रॉट चाहिए था वोटिंग। फिर क्या हुआ, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में 1928 में ये जो एम आर जयकर, ये कांग्रेस लीडर थे उस टाइम में, इन्होंने क्या किया, strongly opposed efforts at compromise, ये इस चीज़ को कॉम्प्रोमाइज़ करने से साफ ही साफ इनकार कर दिए कि नहीं, हम सेपरेट इलेक्ट्रॉट्स नहीं देंगे, हम क्या रहेगा, जनरल इलेक्ट्रॉट रहेगा। ये इस चीज़ के अगेंस्ट चले गए थे। फिर क्या हुआ, when the movement started there was an atmosphere of suspicion and trust. फिर ये मूव डिस्ट्रस्ट, फिर ये मूवमेंट जब स्टार्ट हुआ तो मोहम्मद अली जिन्ना, उन्हें सही नहीं लग रहा था, डिस्ट्रस्ट, उन्हें लग रहा था कि हम माइनॉरिटी में हैं तो हमें कहीं सप्रेस ना कर दिया जाए आगे चल करके, मतलब ऐसा वो सोचने लगे थे। ये when the movement started there was an atmosphere of suspicion and distrust. Suspicion and distrust का उनके पास क्या था, ऐसा वो सोचने लगे, मतलब उनको भरोसा नहीं हो रहा था, मतलब ओवर थिंकिंग वो कर रहे थे, ऐसे समझ लो, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, Muslim didn't respond to the call for a united struggle. फिर जब बुलाया गया कि हम यूनिटी एक साथ यूनाइट होकर के ब्रिटिश के अगेंस्ट लड़ेंगे, तो मोहम्मद अली जिन्ना ने कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए था, सेपरेट इलेक्ट्रॉट चाहिए था, सेपरेट नेशन चाहिए था। यही था, यही क्वेश्चन होगा, why did Mohammad Ali Jinnah demand for separate nation, तो ये क्वेश्चन इसी से आंसर बनेगा, ठीक है, बिल्कुल कंसंट्रेट होकर देखना। तो फिर जब ये कॉल हुआ उनको, मतलब मोहम्मद अली जिन्ना को जब बुलाया गया कि हमें मतलब यूनाइट होकर के ब्रिटिश से लड़ना है, तो उन्होंने क्या किया, कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दिया इस बात को लेकर के, क्योंकि उनके अंदर क्या था, अभी भी सस्पिशन थे वो और डिस्ट्रस्ट था। अब देखो क्या हुआ, they were concern about the Muslims status as a minority within India. वो इसलिए रिस्पॉन्स नहीं दे रहे थे यूनाइटेड स्ट्रगल का, क्योंकि वो बहुत चिंतित थे, कंसर्न थे किस चीज़ को लेकर के, मुस्लिम के स्टेटस को लेके, क्योंकि मुस्लिम्स क्या थी, माइनॉरिटी में थी इंडिया में, और उन्हें लग रहा था कि कहीं ये सप्रेस ना हो जाए, हिंदू मेजोरिटी बहुत ज़्यादा है, मतलब एक रिलीजन वाला जो होता है वैसा ही इन्होंने क्या किया, सोचना स्टार्ट कर दिया। फिर they feared that the culture and identity would be submerged under the domination of Hindu majority. फिर उन्होंने क्या सोचा, वो कंसर्न थे इस चीज़ को लेके कि इंडिया में मुस्लिम्स क्या है, माइनॉरिटी में है, और यहाँ पे मेजोरिटी में कौन है, हिंदू हैं। तो उन्हें क्या लग रहा था कि ये मुस्लिम्स के कल्चर, उनकी आइडेंटिटी, ये सारी क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी अगर हिंदू मेजोरिटी के अंदर वो रहेंगे। तो इसलिए उन्होंने क्या सोचा कि हमें क्या चाहिए, एक डिमांड चाहिए, एक मतलब उन्होंने डिमांड किया सेपरेट नेशन का। अब सेपरेट नेशन का उन्होंने डिमांड क्यों किया, क्योंकि उन्हें क्या लग रहा था कि भरोसा नहीं था उन्हें, उन्हें लग रहा था कि मुस्लिम स्टेटस जो इंडिया में माइनॉरिटी में है उस, उसका क्या हो जाएगा, मुस्लिम माइनॉरिटी जो है इंडिया में, तो उसका कल्चर, उसकी आइडेंटिटी, ये सब क्या हो जाएगी, डिसअपियर हो जाएगी, किसके under the dominance of Hindu majority. वो इस बात से बस डर रहे थे, जिसके कारण उन्होंने क्या किया था, सेपरेट किया था, आ, मतलब elect-, separate electorate, separate nation demand किया, बस यही रीज़न था इसका, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, और फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep learning, keep smiling, have a great day, and also not forget to follow us on Instagram, Telegram, YouTube, Facebook. Thank you, thank you so much.